हलो फ्रेंज लोग कैसे हैं आप सब भाई सभी चका चक है ना तो चलिए हम लोग देख रहे थे स्केचप का सीरीज जिसमें हम कीचन का डिजाइन कर रहे थे तो बहुत-बहुत स्वागत है एक बार फिर से एक और नई वीडियो में जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप को इस कीचन की कंप्लीट डिजाइन करके आपको दिखाया था और आप देख सकते उसका यह रेफरेंस था तो अभी जो हम लोग इसमें करने वाले हैं वो है टेक्शरिंग यानि कि इसको हम लोग देंगे फाइनल लुक तो चलिए इसमें मैं फाइनल लुक आपको देके द दिखाता हूं और मैं जो टेक्शर करने वाला हूं आज इसमें मैं वीरे यूस करने वाला हुं ठीक है तो चलिए बिना देर किये विडियो को कर लेते हैं स्टार्ट तो चलिए आज हम इसमें टेक्शिरिंग करेंगे और टेक्शिरिंग करेंगे वीरे के जरिए ठीक है वीरे के थूँ इसमें टेक्शिरिंग करने वाले हैं तो चलिए फटा-फट इसमें हम लोग कर लेते हैं टेक्शिरिंग ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, कि texturing करने के लिए, जो मैं जिसको जादा तर मैं prefer करता हूँ, कि सबसे पहले आप एक काम करो, सबसे पहले आप इन सारी चीजों को कर लिजे hide, right click hide, ओ, ये रहे गया, तो इसको भी आप कर लिजे hide, अब यह hide कर लेने से क्या होगा कि hide कर लेने से आपको इसमें टेक्शरिंग करने में बड़ी आसानी होगी ठीक है तो चलिए इसमें फटा फ़र टेक्शरिंग करते हैं और एक बार हम reference भी देख लेते हैं तो reference कुछ तो यह जो marble वाली जो टेक्शर देनी है तो उसके लिए मैं क्या करूंगा सबसे पहले देखे यह आपके computer में इंस्टॉल होना चाहिए वीरे तो यह वीरे आपको यहां से दीखेगा तो सबसे पहले आप यहां पर कर दो तो यहां पर क्लिक कीज़े और यह देखिए आपको मिल जाएगी कुछ इस तरीके से अब यहां पर मुझे marbles कुछ लगाने है तो मैं आ जाता हूँ यहां पर stone के अंदर देख लीज़े आपको बहुत सारे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहां से bricks related चीज़े आपको मिल जाएगी लेकिन अभी मुझे क्या करना है कि अभी मुझे यहां पर कुछ खुद का एक texture डालना है पर समझ में आता रहेगा कि अभी यह हमारी texture है अभी इसको कर लेजें बंद और अभी यहां पर क्लिक कीजिए और यह वाला arrow पर क्लिक कीजिए यहां पर आजए और यह दिखिए diffuse यहां पर मिल रहा है इस पर क्लिक कर दिजए bitmap में जाना है आपको और आपको अपनी जो बहुत सारे textures मैंने यहां पर रखे हुए हैं तो यह texture आप यहां से लेना है मुझे तो अच्छलिए मैं यह वाला texture लगा सकता हूँ यहां पर और भी देख लेते हैं और भी अगर कुछ अच्छी वाली texture है तो भी हम लगा सकते हैं यह भी आप लगा सकते हो यह वाल का texture है जो भी आपको अच्छा लगया आप लगा सकते हैं, ये उड का कुछ टेक्शर है, तो ये तो मैं नहीं लगाऊँगा, मैं ले लेता हूँ, ये वाला टेक्शर, ठीक है, आप यहाँ पर रेफरेंस भी देख लिएचे, तो रेफरेंस में कुछ इस तरीकी की टेक्शर है, तो ये टेक्शर बहुत छोटी है, तो आपको थोड़ा सा बढ़िया टेक्शर लेना है, ये बही काफी खुपसुआर सा टेक्शर है, मगर इसमें, चलो, ये टेक्शर काफी बढ़िया दिख रहा है, लेकिन ये देखो, अगर आप देखो गेना, तो यहाँ पर एक लाइटिं अपने यहाँ पर, ठीक है, आज यह अभी इसके अंदर, ओपन, आगया यहाँ पर मारा टाइल से भी, अभी आप यहाँ से कर जाएं, बैक, यह देखिए यहाँ पर टाइल से आपको दिख रहा है, इसको भी सिलेक्ट किया हुआ है, यहाँ से मैं इसको पकड़ूगा और यह देखिए, यह आगया, ठीक है, अगर आपको इसको थोड़ी से बड़ी करनी है, तो मैं बड़ा भी इसको कर दोगा, मैं बड़ा करके आपको दिखा दूगा, डॉल वारी, तो मैंने यह वाला ले लिया यहाँ से, और इसको मैं कर लेता हूँ भी बंद, यहाँ पर आत तो अभी यह परफेक्ट है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर अभी यह चीज़ आपका मिल गया, मारबल, अगर आपको यहाँ से कुछ और भी लेना है, तो और भी आप ले सेकते हैं, जैसे यह वाला भी मैं आपको लेकर दिखा देता हूँ थोड़ा, अगर अ यहाँ से टाइल 2 को मैं सेलेक्ट करता हूँ, और यह देखे, यह लग चुका है, तो यह भी खराब नहीं लग रहा है, यह भी काफी अच्छा दिख रहा है, तो चले, टेंशन नहीं है, और यह हो गया हमारा फिलिश, ठीक है, अभी अगर इसको थोड़ा सा एडिट करना ह यह तो और यहाँ पर आपको टेक्शर का प्लेश्मेंट भी है, यह देखो, यह आपका टेक्शर का प्लेश्मेंट और यह है आपका, यहाँ पर, और एक चीज़ और यहाँ से आप इसको इंट्रक्टिव रेंडर थ्वासावन करकर, यह देखे, यहाँ पर आपको रोटे नहीं करना है तो इसलिए मैं यहां पर जाओंगा और इसके जो rotations है उसको मैं कर दूँगा और इसको आप करिए लाइक फॉर्टी इस कुछ इस तरीके से चलिए तो इस तरीके से इसके प्लेश्मेंट यहां एप आपर ने कर सकते हैं उसलियो का दिख़ा टो चलिए यह हमारा हो गया है यह मैंने इसमें वाल की टेक्षुर में है तो वाल 시 चाहिए आप यहां पर जाएं और यहां पे चले जाते हैं और यहां से जाकर मैं यहां पे आऊंगा और यहां से आपको मिल जागा ceramic यह देखिए तो आपको कौन सा texture लेना है ले लो आपको यह चाहिए अगर suppose तो right click और add to scene कर दीजे तो देखिए यहां पे आ जाएगा और अभी आप इसको इससे select कर ले और यहां से आप इसको direct आपको ड्राग करके भी डाल सकते हो otherwise आप डायरेक्ट इस पे apply कर देजे तो यह देखिए कुछ इस तरीके के दीखेगा अभी आप यहां से जब आएंगे इससे एक बार करके देख लीजे यह देखिए तो यहां पे कुछ आपको इस तरीके से यहां पे wall का texture मिल रहा है लेकिन मुझे यह सारे wall के texture ऐसे नहीं डालने है मुझे इनको plain एकदम simple wall का color करना है तो आप यहां पे आओगे यह तो आपकर selected है ही यहां पे आई और इसको थोड़ा सा white की तरफ ले चाहिए कुछ ऐसा अब यहां पे डाल देचे यहां यही बाली चीए यहां पे भी इससे कर ली चीए और अभी यहां एक बार फिर से interactive render को on करके देख लीचे ओके यह वाला color थोड़ा साब को white की तरफ रख लेना है चलिए तो यह बहतरीन है no issue काफी अच्छ दीखेगा अपने को reflections वगरा सब कुछ इसके अंदर already है तो इससे कुछ नहीं करना है भी और यह हमारा done अब हम आजाते हैं अपने इसके उपर याने के tiles लगानी है मुझे यहां पर तो मैं यहां जाओंगा एक निया generic material right click and rename और इससों कर लेते floor tile on आजाए यहां पर bitmap के अंदर आईए और यहां पर यहां बहुत सारे tiles आपको मिल जाएंगे तो चलिए tiles लगा लेते हैं चलिए यह वाला tiles लगा लेते हैं यहां पर back इसको पगड़िए और यहां पर इससे डाल दीजिए कुछ इस तरीके का टाइल में यहां पर मिल जाएंगे थोड़ा सार बढ़ा लेते हैं 60 कर लेते हैं यह देखिए हमारा यहां पर kitchen में tiles भी लग चुगा है सब कुछ अभी आप यहां पर आका देखेंगे तो दीखेंगे सब जगा सेम ही हैं कोई टेंशन नहीं हैं तो हमारा इस तरीके जबन के अगर आप यहां पर चाहते हो ना तो खुद से भी आप चीजे लगा सकते हैं कोई उसमें problem नहीं है जैसे कर मैं यहां पर आओं तो अभी ceiling कि अगर बात करें तो ceiling में हम आजाते हैं ऐसे double click करके और यहां पर आते हैं और ले लीजे यहां से कुछ रैट क्लिक add to scene करना है आपको और यहां से इसको ऐसा कर लेना है और यहां से इसको पकड़िए ढाल दीजिए यहां पर भी same चीज हमने डाल दिया है कि इसमें हम यह चीज नहीं डालें है तो इसको हम कर दो बंद आजाते हैं और यहां से आले हम लेंगे तो अगर ये वाला क casino शुड़ें dus कर देंजिए और अदों कि दूद्ध अब!」 चलिए, यह होगी अपना, आज़े यह बाहर अभी इसे पगड़िए इसे तो इसको अभी यही से पिक कर लेते हैं यह वाला और इसमें डाल देते हैं कुछ इस तरीके से ठीक है, हो गया यह आज़े यह थोड़ा सा बाहर इसमें उडन वाली लगानी है मुझे तो मैं यहाँ पर जाओंगा और यहाँ से लूंगा, उड क्ंट्रोल जेड करते हैं यहाँ से लेते हैं, और यहाँ से लेते हैं उडन लैमिनेंट्स, यहाँ पर आपको बहुत अच्छी-च्छी उडन का चीज़ा मिल जाएगा तो चले मैं यहां से ले लेता हूँ कोई एक और या फिर में यहाँ पे कर लेता हूँ जिनरिक गेड क्लिक रिनेमins कर लेते हैं उड ओन ठीक है और आजाएं यहाँ पे bitmap और यहां से ले ले teजिए उडेन का जो भी आपको लेना है ले लेते हैं ये वाला को यहां लगा देते हैं ऐसे ठीक है अब याजाए ये थोड़ा सा बाहर इसको कर दीजाए बंदी हां से सीन में आते हैं और अभी मुझे यहां पेक लगाना है तो आसा रिफरेंस चेक करते हैं और रिफरेंस में थोड़ी से डेजाइन वाली चीज़ें हैं यहां पे तो मैं आ जाता हूं इसके अंदर और उड़ में यहां से लेने चेंड़ा यह देखिए ठीक है, एडिट में आएंगे, एडिट में आने के बाद आप इसको थोड़ा सा, लाइक, चेंज कर सकते हैं, लाइक, इसको कर लेते हैं, एट, टेन रखिए, और ये देखिए, इसको भी हमें रोटेट करना होगा थोगा, है ना, तो मुझे क्या करना है, मैं जाओंगा बैक में और ये देखिए, यहां पर ये वाला जो टेक्शर है, हमारे पास है, तो मैं चला जाता हूं, इसके अंदर, टेक्शर प्लेस्मेंट में चले जाते हैं, और इंट्रक्टिव रेंडर को एक बार आउन कर लिजे, तब ही आपको समझ में आएगा, अच्छे से की, इक्ज जियां, तो चलिए ये भी हमारा काम कंप्लिट, मैं इसको कर देता हूं, बंद, इससे भी कर देता हूं, बंद, अभी अगर आप यहां पर देखेंगे, थोड़ी सी एडिट में आप जाईए, और इस लिंक को खोल दीजे, और यहां से आकर आप इसको कर लिजे 8, तो यह बढ़िया दिखेगा, ठीक है, अभी हम यहां पर थोड़ा सा एक बार इंट्रक्टिव रेंडर कौन कर लेते हैं, चलिए, जियां, सही है, और मैं इसको थोड़ा सा कम करता हूं, इसको भी कर लेता हूं, 8, इसको कर लो 3, थोड़ा सा लंबा हो गया है, यह तो मैं सुर ले आप 12, आप देख सकते हैं, यहां पर बहुत अच्छे से आपको यहां पर इस तरीके से भी आप कर सकते हो, तो यह रीजियन रिंडर है, तो यह देखिए, यह देख जाएगा कि काफी अच्छे से हो रखा है, चलिए, इसको अफ्ट करते हैं, और यह हमारा होगया काम हमने यहां पर टेक्शर डाल लिए हैं, अब मुझे आना है इसके उपर, इसके अंदर आईए, और यहां पर मुझे टेक्शरिंग करनी है, तो यहां पर यहां से देख लिए यह वाइट है, और बहुत ही ग्लेज वाला है, तो चलिए, उसके लिए भी मुझे यहां पर जा और यह वाला जो मेरा था ना यह सेम तु सेम यहां पर अप्लाई करने वाले हैं कर दीजे यहां पर भी अप्लाई यहां पर भी कुछ इस तरी के ज़े बंद एक बार फिर से डबल क्लिक किजिए सीन के उपर तो आपको यह सीन मिल जाएगा चली यह हो गया अभी मुझे यहां पर फटा फट चीजों को करनी है जैसे यह सारी चीज़ आप अगर देखेंगे तो यह देखें तो हम आएंगे यहां पर और यहां पर उडेन है तो मुझे उडेन लगानी होगी यहां पर और उडेन के लिए मैं क्या करूँगा मैंने इसको इसे triple click किया हुआ है वापस समय आज आएंगे और यहाँ पर आएंगे wooden के अंदर wooden laminates यहाँ पर बहुत सारी चीज़ आपको मिल जाएंगी wooden से related चली यह वाला लगा देते हैं और इसको यहाँ पर डाल देज़े यहाँ बस एक में अपने डाल दिया तो बाकी में आप यही से पिक करके आप डाल सकते हो यह देखो यह देखो उड़ेन यहां पर भी है इससे मैंने यहां पर भी कर लिया इसके अंदर भी दे देते हैं यह रहा जब भी आप डोर बनाएं ना तो डोर बनाते समय आप याद रखें कि आप उसको ग्रूप कर लें तो ग्रूप कर लेने से क्या होगा कि आपको एक ही बार में आपका टेक्शर गिर जाएगा जहां पर भी टेक्शर डालेंगे ना एक बार में वो टेक्शर अटोमेटिकली यहां पर आ जाएगा जो मुझे यह एक ही करके करना पड़ रहा है वो आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह देखें जी यहां बिलकुल यह हो चुका है भी हमारा कुछ इस तरीके से हैं डबल कलिक कर ले और आज है यह यहां जी यहां बिलकुल चली यह दम पहतरीन तरीके से हो चुका है और बहुत खुबसुरत दिखेगा भी आपको जब मैं फाइनल रेंडर आपको करकर दिखाऊंगा तो फिर यह आप समझा हो जाओगे कि यह कितना खुबसुरत दिख रहा है अब इसके नीचे वाली पोर्शन को करनी है तो इसके लिए मैं जाता हूँ सेरामिक के अंदर और ले देता हूँ यहां से इसको एड़ टो सीन अब इसको डाल देचे इसे थोगा मैं बंद कर लेता हूँ भी यहां पर लगा लेता हूँ रिए डबल क्लिक करते हैं और यहां पर यह तैयार है अब इसका कर लेता हूँ यहां पर इन सब को तो इन के लिए मुझे यहां पर मस्त वाले टक्श schöne को नहीं होगी कुछ तदरीके की क्योंकि पुरा वाइर दीखेगा आपको यह ने लेना है यह लेते हैं एटो सिंड कर लीजे बहुत बढ़िया दिखने वाला है यह भी और इसको थोड़ा सा वाइट क्यों रखिए बस दे दीजे फटा फट इससे बंद कर लीजे और यहां पर आपको टेक्शर देना है जब भी आप टेक्शर देना तो एक कॉंबिनेशन को देन करना है आपको ताकि देखने में ऐसा नहीं लगे कि बहुत कलर फूल या फिर कुछ ऐसा हुआ हुआ है बहुत उपसूरती के साथ इसको आप मेंटेन करिए यह देखें और इस तरीके से हमारा यह कैबिनेट जो भी मैंने बनाया था नीचे में वो भी हमारा कम्पलीट हो गया ठीक है मैंकि लार्निंग